पटादकल जिसे रक्तपूर के नाम से भी जाना जाता है जो 7th and 8th century में बनी हिंदू, जैन, बौध मंदिरों का कॉंप्लेक्स है पटादकल नदन करनाटका में मल प्रवान अधी के पश्मीटर पर इस्थित UNESCO World Heritage Site है जो बादामी से 23 किलोमेटर की दूरी पर और एहोल से 10 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है सामानित हिंदू मंदिर भवान शिफ को समर्पित है लेकिन वैशनविजम और सक्तिजम की थियोलाजी और लीजन्स को भी दर्शाया गया है रामायन, माभारत, पंच तंत्र, गीता की कहानियों को मंदिर की दिवारों पर उकेरा गया है कॉम्पलेक्स में 150 से ज़ादा हिंदू, जैन, बुद्धिस्ट मॉनुमेंट्स हैं जिनका निर्मान 4th सेंचुरी से 10th सेंचुरी AD के बीच हुआ है पटालकल को चालुकन डाइनस्ट्री में होली साइट माना जाता था, जो कोरोनेशन सेर्मनी के उपयोग में किया जाता था शुरुवात के चालुकन रूलर वैशनवाइट थे और बाद में सेर्वाइट में कनवर्ट हो गए इस कॉम्पलेक्स में सबसे ओल्डेस टेंपल संग मिश्वर है जिसका निर्मार 679 से 733 AD के बीच विज्यादित 17 श्रे ने कराया था और लाज़ेस टेंपल वीरुपाक्ष टेंपल है जिसका निर्मार 740 से 745 AD के बीच हुआ लाज़ टेंपल जैन टेंपल है जिसे जैन नरायन मंदिर भी कहा जाता है इसका निर्मार लगभग नौमी शताबदी में राष्ट को डाइनिस्टी के रूलर कृष्ण सिकंड ने कराया था दोस्तों आईए जानते हैं कॉम्पलेक्स के अन्न मंदिरों के बारे में कड़ा सिदेश्वर टेंपल अपेक्छा कृत आकार में छोटा यह मंदिर 7th संचुरी में बना था मंदिर का शिखर टिपिकल रेखा नगर शैली में बना है जिसे नदन नगरा स्टाइल कहते हैं मंदिर की आउटर वॉल पर बनी अर्द नारिश्वर हाफ शिब्यन हाफ शक्ति की आकरिती सबसे खास है जंबू लिंगेश्वर मंदिर इस मंदिर का निर्मान साथवी सताबदी में कराया गया था मंदिर की दिवारों पर बनी विश्ण, सूर्य और लकुलीश की आकरिती बेहत खुपसूरत है गलगनाथ मंदिर इस मंदिर का निर्मान आठवी सताबदी के मद्ध में हुआ था मंदिर के बाहर गर्वग्री के सामने नंदी की प्रतिमा इस्थित है गलगनाथ टेंपल प्रजेंट टाइम में मोश्ट्री रुइंड है मंदिर के सदन पार्ट में लौड शिव को डेवन अंधक का बद करते हुए दिखाया गया है चंद्रशेखर मंदिर इस मंदिर का निर्मान नौवी सताबदी के अंत में करवाया गया था संगमेश्वर मंदिर मंदिर के इंस्क्रिप्शन के अनुसार मंदिर का निर्मान कारी 720-737 AD के बीच चला लेकिन 734 AD में पैट्रौन किंग विज्यादित की मृत के कारण मंदिर का काम पूरा नहीं हो सका कॉम्प्लेक्स के अन्य मंदिरों में काशी विश्णात मंदिर, मल्लिकार जुन मंदिर, विरुपाक्ष मंदिर, पाबनाथ मंदिर शैन नरायन मंदिर सामिल है पटादिकल कॉंपलेक्स से ओल्ड करुनड लाइंगुच के इंस्कृप्षिन भी प्राप्त हुए हैं पर्टिकुलर्ली भुरुपाक्ष और संग मेश्वर मंदिर से इंस्क्रिप्शन में King Vikramadit और Vijayadit द्वारा Land Grant और Temple Construction की जानकारी मिलती है खास बात ये है कि आठमी सताबदी का इंस्क्रिप्शन संस्क्रित में सिध्ध मात्र का स्क्रिप्ट में और दूसरा इंस्क्रिप्शन प्रोटो कन्न डेलगू स्क्रिप्ट में लिखा गया है